हेलो दोस्तों स्वागत छे मारी चैनल गुजराती साहित्यमा आप सवनू आजे आपने जानी चुँ आदुनिक गुजराती साहित्य स्वरुप माती नवल कथा साहित्य स्वरुपना लक्षणू अने आ एनिमेशन साथे नो वीडियो पूरे पूरो जोवा विननती छे आखी स्लाइड मा शूशू अब्यास करीशू नवल कथा सब्दनी व्यूत पत्ती नवल कथा एतले शू तेनी व्यक्षया नवल कथाना परियाय नवल कथाना गटकत तो स्वरुपन लक्षणूनों अब्यास करीशू हवे नवलकता शब्धनी व्यूतपत्ति नवलकता शब्ध अंग्रेजी शब्ध नौवेल परथी बनेलोचे नौवेल लेटीन शब्ध नोवास परथी बनेलोचे जेनों अर्थ नवीन थाएचे अने नवल लेटलेके नव के पहला करता जुदु एवो शाब्दीक अर्थ करवा मा आवे छे गुज्रात मा वपराता नवल कदा शब्द मा बेया शब्दो रहेला छे एक नवल अने बीजो कथा नवीन के नवी वार्था एवो सादो अर्था अपड़े करी शक्ये छे भगवत गोमंदर शब्द कोश मुझब संस्कूल शब्द नवल एतले अदभूत अने कथा एतले वार्था एवो अर्थ आपयो छे अने नवल कथा शब्दन एक अर्थ अपुर्व अत्वा काल्पनिक कथा एवो पन करी शकाए हवे आपने नवल कथा शब्दनी व्याख्या हो जोईए नवल कथा एटले शू? नवल कथा इस दा नेवर एनिटिंग बट अ फिलोसोफी एक्स्प्रेस्टी नी इमेज आलबर्ट काम्स कहे चे के नवल कथा बिजु कई नाथी कहतू परन्तु जीवन नी फिलोसोफी आपे चे अने एपन इमेज अने कल्पनाओ मा हवे बिजी एक शोट अंग्रेजी डेफिनेशन जे जो तमें याद राखी शकोतो बेश्ट जे दा नोवल टेल अ स्टोरी नवल कथा एक वार्ता नी जेम कहे चे येम फोरेश्ट कहे चे हवे आपने नवल कथा कल्पनात मक कथात मक गद्यनी कला चे स्टीवन सन एउ कहे चे के कल्पनात मक होए नवल कथा अने गद्य स्वरूपमा होए अहिया मित्रो ग द अने य चे द शब्द नती ग द नती ग द अनी य गद्य जोईंट करीने बनेलो शब्द चे गद्य पद्य हवे नवल कथा ए जीवननू जड प्रतिभीम नती जीवनना विराट फलक पर प्रतेक रहतीनी आसपास विट्राईने पड़ी चे विराट कथा अने प्रतेक एक एक केंद्र छे आउक अनुबाय जानी कहे छे के फक्त एक जीवननू प्रतिभीम नती पर नती एक विराट जीवननी वाद करवामा आवे छे घध्य मों लखेली काल्टनीक वार्ता एकले नवल कथा एउ शार्थ गुजराती शबदकोश मूझब एकले घध्यफर्मम लखेली होई आने काल्टनीक मण होई अमूक लंबाय दरावती कलपक घध्यरचना एकले नवल कथा एबेल शोवेल कहे छे हजू वदिव केटलिक वेख्याओ जोईले नवल कथा ये पसार थता मार्गनू चित्रन ये उश्टेन कहेचे नवल कथा ये गद्य के पद्यमों लखी शकाय तेवी कल्पनात्मक इतिहास कथा बेकन कहेचे एतले के केटलिक एतियासिक नवल कथा ओपन होई शके परन्तु इतिहास नो दस्त का बाग साचो अने नेवुट का बाग कल्पना होई एतियासिक नवल कथा कहवाए हवे इश्वरे त्यजी दिर्यला जगतनू महा कावे एतले नवल कथा जोड्ज लुकास कहेचे नवल कथा साहितनू माध्यम जीवन छे बाशा नथी मैथ्यू अर्नोल्ड कहेचे के ए जीवन माव्यक्त थाई छे नवल कथा कहवाए नवल कथा एतले गद्यमा लखेला आवेल एक दरदर पुस्तक जे माँ साच्या जीवन नी कथा कहवामा आवेल छे मैरी मेकार्थी कहेचे नवल कथा आवता युगनू गद्य महा कावेचे उँ फिल्ड हवे आपने नवल कथा साहित्य स्वरूपना पडियायो जोईए जे मां अंग्रेजी शब्द मां कहवाईचे नवल गुज्राती मां नवल कथा हिंदी मां उपन्यास सिंधी उर्दु मां अप्साना मराठी मां कातंबरी तेलुगु मां नवल आरी ते अलग-अलग बाशाओं मां नवल कथा ने अलग-अलग नाम थी उडखाई छे हवे आपने नवल कथा साहित्य स्वरूपना लक्षणों अब्यास करिये एमा सव प्रतम जे कथा वस्तु बीजा नंबर पर चे पात्रा लेखन त्रीजा नंबर पर चे स्थलकार चोथा नंबर पर चे वातावर अने वर्णन पांचमा नंबर पर चे संवांद लेखन छा नंबर पर चे निरूपन रिती अने बाशाशायली अने वस्तु संकल्तना हवे आपड़े एक एक नवल कथाना गटक तत्वनों अब्यास करिये एमाचे कथावस्तू तो कथावस्तू महत्वनों गटक छे केम कारण के कथा गटना वार्ता मुख्य सामगरी बनीने आवे छे हवे कथावस्तू कारिया कारणनों सबन स्थापे छे कथावस्तू अदबूत रोमान चक वेगीला प्रावावारी अने मानविया धाव कथाओ थकी सजेली होई जोई ये रुदयस पर्षी होई त्यारे उत्तम क्रुती बनवा पामे छे एले स्टोरी वार्ता आपने वेक्ष्यामा पन जोई गया के नवल कता एतले ए स्टोरी काल्पनिक कथा तो एमा मुख्य छे कथा वस्तू स्टोरी तो होवी जोई ये हवे पन आदूनिक जे नवल कताओ छे एमा स्टोरी नो उप्योगोछो औने गटना उपर वदारे द्यान केंद्रित थाई छे हवे नवल कताना गटक्ततों माँचे पात्रा लेखन जेमा नवल कताये व्यक्तियोंना संदर्मा आगल दपती कता छे तेना केंद्रमा मानस चे समाज मा रहेला होवा थी पात्रों तेनी लाक्षन रिकताओ साथे प्रक्टे छे पात्रों थकी गटिशील रहेल रहती नवल कता पात्र प्रदान बने छे कुरूती मा साधा गतिशिल पात्रों औने गतिशिल पात्रों सरार के संकुल पात्रों होई छे जे मा तेमने सर्जके कुशरता थी विक्साववाना होई छे दाखला तरीके मानवीनी बवायमा पात्रों मा जोईयत राजू काडू एवी रिते दरेक नवल कथामा कोई ने कोई पात्र होय चे पात्र वगर नवल कथा संभवित नथी परन्तो आद्धुनिक नवल कथामा एपात्रों ने छुपाववा माटे के A नामनू B नामनू एरीते प्रतिकात्मक पात्रों बनाववामा आवे चे हवे गटक ततों मचे स्थर काल स्थर काल नवल काथानी गटनामो निष्ची स्थर कालनो परिवेश लहीने आवे चे योग्य कथावस्तु के पात्रविका साद्वा कथामो स्थर अने काल जरूरी छे स्थर्ड कार वास्तविक होय के कातनी परंतु तेमा जीवन्त पणू आवू जोई ये जेमा नवलकता नी गटना स्थर्ड कार मों विकास पामें चे तेती ते वास्तविक लागे छे स्थर्ड कार ना वर्णनों थकी नवलकता मां सू सम्वादीत वातावां सर्जातू है चे जो स्थर्ड ने कार ना होई तो नवलकता ए नवलकता जेऊ लागेद नहीं वास्तवीक हवे वातावरा अने वर्णन वाताओं ने वहननमा वात करिये तो नवलकता नी समगर बावसुरुष्टी साथे वाताओं नो अभिन्न सबन छे वाताओं द्वाराज बावक कुरुटी साथे नीकरता साधी शके छे नवलकता ना विशय ने अनुरूप वाताओं नो सर्जन करूए सर्जक नी जवाबदारी छे वाताओं विना नवलकता नी करतना नई थाई शके नवलकता मा जे वस्तू होई तेज वाता वरा सर्जक बनावे छे अने स्थरकाल मा वाद करिये तो कितलीक नवल कथा हो तो एक दिवस्तनी गटनानी आखी नवल कथा सर जाए छे तो कितलाक मा तो कितलाक वर्षो अने महिनाओ हो होई छे ये विज़ी से तेहां या वातावाननी वात करियें तो कोई ने कोई दाखला तरी के गढ़नी वात होय तो गढ़नू वातावान उभू करवानू आवे छें हवे गामडाना विशेवस्तु है तो ग्राम्य वातावनान एनो परिवेश ग्रामनू एक वातावन उभू करवानू होई छे तेम शेहरी जिवन आदारित विशेवस्तु वाली नवलकता मा शेहरी वातावनान ट्राफिक रस्तावो रोड मौल आ कल्चरे मा आवू जोईए तो गामडा मा खेती आते पशुपालन आते नी वातो आवी जोईए हवे वल्णन नी वात करिये तो वल्णन मा नवलकताकार जेवो रस उथ funding करवानों होई तेम वल्णन करता होई चे जयमके बहानक रस उथ उथ उत made करवा माटे समुद्रणा मोजाना प्रचन उच्छळात गंड गोर अंतकार गुवड चिब्री नू बोलू आ बहानक रस आवु वर्णन करेचे अने एक वातावान नुँ भूथाई चे डरामुणू एवी दिते आपने कालु राजु नी नवल कथा मा जानिये चे के एमा दुषकाल नुँ वर्णन चे तो दुषकाल वतावा माटे प्रणाई नी जे दुषकाल पढ़ेचे ए प्रणाई नुँ जेम उजडी गयों चे एवी दिते कालु और राजु नी जुदाई अने प्रणाई मा पन दुषकाल पढ़ेचे एवो दुषकाल बार पन वतावा मा आवेचे आम बार नुँ वातावरन अने मानस ना भीतरनु दुषकाला बन्य दुषकालों साथे वर्णावया चे हावे नवल कताना गटक ततो मा चे संवद लेखन हावे नवल कतामा आवता पातरणी वाचतीत द्वारा ठतो संवद आर्वी बाव छे अगत्यनु चालक बड बनी रहे चे आा संवद कृती मां संवद अने मनोमनतन द्वारा कथा तमक पातरों ने वेग मळे चे आ समवाद विशय वस्तुने अनुरूप कार्यसादग संप्रवयोजन प्रभावक होवा जरूरी छे तुमका सुरेक स्पष्ट अने वाणी विलास्ती मुक्त समवादो नवलकाथानी सिद्धी बनी रहे छे दाखला तरीके अमरूताना समवादो जिया अमरूता नवलकाथाना समवादो जुआ जे वाची अभें निरुपन रितीमां जो ये नवलकाथा मां एक सुत्रमा प्रगट थत्वा गटख थत्वा अगर्ट यनुचे थूर अने सुक्ष्म बन्ने भूमी का एक साते रचाती ओती स्लूज लिष्ट छे त्रीजो पुरुष एकवचन दी लईने प्रथम पुरुष केंद्रप्रदान सुधी सर्जक नी आंतर सुजुनों परिचय करावे छे कई रिते आखी नवल कथा आगलवदे छे कथा मों गटना प्रसंगों पात्रों स्थवल कार्ना वणनों समवाज सबर्नी परिष्टितीने असरकारक मनावा सर्जो को कीवी सरनाचना करे छे तेना पर कुरुतीनी सफर्तानों आदार रहेलो छे नवल कथा मा पात्र, पात्र माला, स्वप्न, डायरी के नोध पोथी, एकोक्ती, स्वकोक्ती, वगेले निरुपन रिती के कतन पद्धतीनों उप्योग थाई छे आखी नवलकता जाने के डायरी रूपी होई अत्वा तो आखु स्वप्न रूपे नवलकता होई अत्वा तो पत्र रूपे आखी नवलकता चालती होई अत्वा तो एक व्यक्ती आखी नवलकता संब्डावतो होई आप्रकारनी अलग-अलग टेकनीक वप्राई चे चिन्न पत्र मा आ खुब पत्र द्वारा एक नवलकथा चाले चे, तो स्वप्न तीर्थमात स्वप्नानू खुब महिमा अंदर वतावाम आवे चे, स्वप्ना द्वाराज नवलकथा आगलव दे चे अवे नवलकताना गटक ततों माँचे बाषा शैली बाषा ए नवलकताना सरजक माँटे ओजाल छे बाषा नी इमारत शब्दोनी इन्टो वडे बनेली होयgen कथा वस्तु आदारित बाषा होई जोहिए अने बाषा सरर्ल प्रासाधीक होई जोहिए लोक बोली तरपदा क्यारे ग्रामिन प्रदेश नी होई ते आधारित होई रूडी प्रायगों कहवा तो उक्तियों नो पन उप्योग थाए दाखला तरीके ग्राम मैं शैली नू नवल कथा चे तो एमा तरपदा शब्दो ग्रामिन प्रदेश पन होई टूंक मा चेल्ला व्यक्तिने संब्दाएवी बाशा होवी जोईे तुंक मा समाधना चेल्ला वर्ग सुधि आपणी नवल कथा पहच वी जोईे जो शेहरी होई तो शेहरी प्रदेश उब्बो कराओं माट ये प्रकार नी बाशा वप्राए तो कोई मजूर होई नवलकता मों तो मजूर प्रकार नी बाशाव अपरा ये अलग-अलग कोण छे, कोण बोली रही चे प्रमाणे नी बाशापन आवे छे नवलकता ना गटक ततो मां चे वस्तु संकलत ना आ दरेक वस्तु नू जे वर्णन थई ये दरेक ने एक गुन्थू पड़े आपणे नवलकता मां कथा वस्तु नी गोठवान होई छे व्यक्तियों ना संदर्म कथा के पची बिजी अन्य होई छे हवे एक कथा नो प्रवा चालू रहो जोई ए एक प्रसंग ने बिजा प्रसंगमा संकरवानू काम करवांमा आवतु होई जोई ए एटले वस्तु गुन्थन ऐ र Rap थवि जोई कि जहम अलग-अलग दुरायों गुन्थाई ने एक रूप धारान करे छे एक रुमाल बने चे एक रूप जानन करे चे एरी ते नवलकता बनवी जोईएं दाखला दरीके एक राजा न एक राणी बनने मृत्यु पामें तो आखी स्टोरी एरी ते बनवी जोईएं एक राजा आतो ते शिकार करवा गयो अने मृत्तिव पाम हो तो तेनी पत्नी तेना शोक मृत्तिव पामी नवलकताना गटक ततों मचे जीवन दर्शन आने आपने छिल्ला मुद्धा तरीके दर्शावी शकीए नवलकताकार कोई ने कोई द्रुष्टी बिंदू जगत सामे रजू करतो होई छे नवलकताकारना चित्तम नवलकता लखवा माटेनू कोई ने कोई खास प्रहुजन पन होई जोई ये क्यामके हेतु वगना प्रहुजन तो कशोज अर्थ सर्तो नथी येले जीवन नू दर्शन जीवननी फिलोसोफिया मा रजू थाई छे एतले तो कडा माटे कडा ने जीवन माटे कडा एवा ब्यम मतो छे एतले जीवन दर्शन रजू थाई तो एक कथा कि नवलकता आपना मनुष्यन साथे संकडाई जाई जेम प्रविजन उन्चू स्पर्ष्ट तेम नवल कथा ने अधीक सपरता प्राप्त थाई छे अवेलेबल चे, MCQ प्रश्णों चे, दरेक लेखा काने कवियो नू जीवन परी चे पन चे आम तमाम प्रकाना वीडियो तमने मडी रह शे